Hi everyone, this is Prem, welcome to Educational Hix. So कैसे हो आप लोग? Please let me know in the comment section. आज के इस वीडियो में हम क्लास 10th के इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर के सैंपल क्वेश्चन पेपर नंबर 2 को सॉल्व करेंगे। ये sample paper latest reduced syllabus के अकॉर्डिंग डिजाइन किया गया है और ऑलरेडी इस सैंपल क्वेश्चन पेपर से कई सारे क्वेश्चंस प्री बोर्ड 1 में पूछे जा चुके हैं कई स्कूलों में। और अगर आपका प्री बोर्ड सेकंड होने वाला है तो इस सैंपल पेपर को पढ़कर जाना बहुत जरूरी है, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस डायरेक्टली आपके उस प्री बोर्ड में पूछे जा सकते हैं। यार बोर्ड हमारा कुछ ऐसे ही क्वेश्चंस पूछता है और आज हम इन क्वेश्चंस को ट्रिक्स के साथ देखने वाले हैं, आसान ट्रिक्स के साथ। मेरा मानना है कि इंग्लिश में आपको आंसर पता हो, इससे ज्यादा जरूरी है कि आप आंसर को प्रेजेंट कैसे करते हो। ठीक है, तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि जो सीबीएसई का लेटेस्ट सैंपल पेपर है, सैंपल पेपर नंबर 1 जो ऑफिशियली सीबीएसई ने रिलीज करा है, वो हमने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है अपने चैनल पर। Part A की अलग वीडियो है, Part-B की अलग वीडियो है, आप उन दोनों वीडियोस को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पा सकते हो। और ये वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब के सर्च टर्म में टॉप पर है। अगर आप सर्च करोगे English language and literature sample paper 2021 तो आपको मेरी वीडियो सबसे टॉप पर मिलेगी। तो आप समझ सकते हो यार कि कितने इंपॉर्टेंट ट्रिक्स होते हैं। Okay, let's start. Time allowed 3 घंटे का, वही हमारा पुराना 3 घंटे का समय मिलता है। मैक्सिमम मार्क्स 80 मार्क्स का हमारा पूरा पेपर होता है। जनरल इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ लेना, जनरल इंस्ट्रक्शन बिल्कुल सेम के सेम है। चलो पढ़ लेते हैं Part A. आपको पता है Part A रीडिंग कंप्रहेंशन होता है और रीडिंग कंप्रहेंशन में हमें दो पैसेजेस मिलेंगे। ये देख रहे हो 20 मार्क्स का ये पूरा रीडिंग कंप्रहेंशन है, 10 मार्क्स का एक पैसेज है और 10 मार्क्स का दूसरा पैसेज है। चलो सबसे पहले रीडिंग कंप्रहेंशन के क्वेश्चंस को आपको करना कैसे है। देखो अभी इस बार क्या हो गया है ना कि एमसीक्यूज क्वेश्चन आ गए हैं। इन रीडिंग कंप्रहेंशन वाले क्वेश्चंस में आपको एमसीक्यूज मिलने वाले हैं और एमसीक्यूज के लिए ना आपको पूरे पैराग्राफ की अंडरस्टैंडिंग होनी जरूरी है। तो अंडरस्टैंडिंग के लिए ये नहीं है कि आप हर एक लाइन का मतलब समझो, आप बस एक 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 आइडिया लगा लो कि कहना क्या चाहता है। जैसे देखो, it is an indisputable fact, मतलब इस बात में कोई दो राय नहीं है कि हमारी जो दुनिया है वो बहुत आगे जा चुकी है, क्योंकि नई नई इन्वेंशंस हो रहे हैं, नई नई टेक्नोलॉजीज आ रही हैं, कई सारे मोबाइल फोन्स की सुविधाएं, इंटरनेट, इन सारी वजहों से हमारी दुनिया बहुत आगे जा चुकी है। ऐसे लोग, ऐसे लोग जो इंटरनेट का यूज करते हैं वो पूरे यूनिवर्स का सैर किसी एक जगह पर बैठकर कर सकते हैं। आज हमारे फिंगर टिप्स पर पूरी दुनिया है और ये स्मार्ट डिवाइसेस और टेक्नोलॉजिकल गैजेट्स हमें घर बैठे ही दुनिया के हर एक कोने की पिक्चर्स, वीडियोस दिखा सकती हैं। मोबाइल इंटरनेट एक्सेस करके ना हम बहुत ही कम समय में इंटरनेट के कई सारी सुविधाओं का फायदा ले सकते हैं, जैसे मोबाइल अलर्ट्स, वेदर डाटा, मौसम की जानकारी लेना, ईमेल भेजना, गूगल बाबा तो अलग तरीके से काम करते ही करते हैं, जिनको हम सर्च इंजन कहते हैं। हम तुरंत मैसेजेस भेज सकते हैं, गेम खेल सकते हैं, म्यूजिक डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये कुछ फायदे हैं हमारे इंटरनेट के। तो पहले पैराग्राफ से पढ़ने से आपको ये पता चला कि कुछ इंटरनेट के बारे में है और इंटरनेट की सुविधाओं के बारे में बताया गया है। चलो दूसरे पैराग्राफ को पढ़ते हैं और आइडिया ले लेते हैं कि due to easy access of smartphones, आज स्मार्टफोन्स इतने आसानी से अवेलेबल हैं कि कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा इफेक्टिव और बहुत ज्यादा आसान हो गई है। हम एक दूसरे से दुनिया के किसी भी कोने में रहे तो आसानी से बात कर सकते हैं। People are able to convey their messages all around the globe. हम दुनिया के किसी भी कोने से अपने प्यार करने वाले, अपने चाहने वाले को कांटेक्ट कर सकते हैं बिना बहुत ज्यादा पैसा खर्च किए। अब जो बड़े लोग हैं उन्हें ये गैजेट्स, ये टेक्नोलॉजी बहुत अच्छे से पसंद आती है, इसलिए वो इसे अडॉप्ट कर लेते हैं। जितने भी बड़े लोग हैं, जितने भी स्मार्ट लोग हैं ना, वो नई नई टेक्नोलॉजीज को पसंद करते हैं, इसलिए वो उसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। लेकिन जो यंग पीपल है, जो अभी थोड़ा सा इमैच्योर है ना, वो भी इंटरनेट का फायदा बहुत अच्छे से उठा सकते हैं। वो अपने माइंड को और ज्यादा ब्रॉड कर सकते हैं इंटरनेट पर अलग-अलग चीजें ढूंढकर, वो अपने काबिलियत को और ज्यादा इंप्रूव कर सकते हैं। हम इंटरनेट पर आज कई चीजें सीख सकते हैं, जैसे कोडिंग हो गया, वेब डिजाइनिंग हो गया, बहुत सारी चीजें सीख सकते हैं। फॉर इंस्टेंट एक एग्जांपल लेते हैं कि स्मार्टफोन के यूज से ना हम नए-नए वर्ड्स ढूंढ सकते हैं। जाहिर सी बात है कि अगर हम गूगल यूज करते होंगे तो अगर हमें किसी वर्ड की मीनिंग नहीं आती है तो हम गूगल में सर्च कर लेते हैं, ठीक है। आपको पता होगा कि कई सारी यूनिवर्सिटीज अब ऑनलाइन टीचिंग करने लगी हैं। यूनिवर्सिटीज की बात हो रही है, याद रखना, स्कूल की बात नहीं हो रही है। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि ऐसा क्वेश्चन इसी पैराग्राफ के एक क्वेश्चन में पूछा गया है, ठीक है। तो यूनिवर्सिटीज में आजकल ऑनलाइन टीचिंग चलने लगी है। स्मार्टफोन्स बच्चों को होमवर्क करने में, असाइनमेंट करने में मदद करते हैं, ठीक है। तो देख रहे हो यार कितने रनिंग वे में हमने इस सारी चीजों को पढ़ लिया। चलो थर्ड पैराग्राफ को पढ़ के बता देता हूं आपको कि जो मोबाइल फोन है ना, वो कभी-कभी हमारी जिंदगियां भी बचा लेता है अगर इमरजेंसी में हो हम तब। एक बहुत जरूरी यूज होता है स्मार्टफोन का कि अगर कहीं क्राइम होने वाला है ना, तो अगर हम सिक्योरिटी फोर्सेस को, क्राइम ब्रांच को या पुलिस को टाइम पर बता दें कि यहां यहां ये क्राइम होने वाला है, तो हम कई लोगों की जिंदगियां बचा सकते हैं। जैसे कहीं पर अगर बॉम्ब ब्लास्ट होने वाला होता है ना, तो लोगों को, पुलिस वाले को या क्राइम ब्रांच को पहले ही पता चल जाता है, तो वो हो सकता है बॉम्ब को डिफ्यूज कर दें, तो ऐसे कई लोगों की जिंदगियां बच सकती हैं, ठीक है। चलो फोर्थ पैराग्राफ हमारा क्या कहता है, फोर्थ पैराग्राफ पढ़ लेते हैं कि nonetheless for the young the use of mobile can be like an addiction. लेकिन इमैच्योर लोगों के लिए, ऐसे लोग जो थोड़ा छोटे हैं, जिनको पता नहीं है कि क्या सही है क्या गलत है, उनको मोबाइल फोन एकदम आदी बना देगी, अपना एडिक्शन लग जाएगा उनको मोबाइल फोन का। क्यों? क्योंकि अगर मोबाइल फोन में बहुत अच्छी अच्छी चीजें मिलती हैं तो यंग पीपल को ये अट्रैक्ट करेंगी और यंग पीपल मोबाइल का गलत इस्तेमाल भी कर सकता है। यंग पीपल को थोड़ा सा ज्यादा चांसेस होते हैं कि वो इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो सकें। जैसे कि अभी मुझे कुछ दिन पहले पता चला था कि जेएनयू एक यूनिवर्सिटी है दिल्ली में, ठीक है, वहां के कुछ बच्चे मोबाइल इंटरनेट का यूज करके आईएसआईएस ज्वाइन कर लिए थे। तो ये अनडिजायरेबल एक्टिविटीज है और इससे बच्चों की पढ़ाई पर निगेटिव इफेक्ट पड़ता है, एडवर्स इफेक्ट पड़ता है। देयरफॉर जितने भी यंग पीपल है ना, उनको मॉनिटर करते रहना चाहिए, उनको गाइड करते रहना चाहिए कि इंटरनेट के फायदे हैं तो बैड आउटकम्स भी हैं, नुकसान भी हैं। तो अभी तक चार पैराग्राफ को हमने कितनी इजीली और कितनी आसानी से पढ़ लिया, देखते चलो फिफ्थ पैराग्राफ को भी बहुत आसानी से पढ़ेंगे। Also a major contributor to its popularity is the availability of prepaid और पे एस यू गो सर्विसेज। मतलब कि आज मोबाइल फोन के पॉपुलैरिटी का एक सबसे बड़ा कारण ये है कि भैया जो दुकान पर हम जाते हैं या किसी ऑनलाइन स्टोर पर जाते हैं हम, तो हम पेटीएम, गूगल पे, मोबाइल बैंकिंग का यूज करके बिना कैश दिए ही पे कर लेते हैं। तो मोबाइल आजकल इसलिए भी जरूरी हो चुका है। मोबाइल से लोग ना अपना रिचार्ज कर सकते हैं, एयर टाइम क्रेडिट पा सकते हैं। एयर टाइम क्रेडिट का मतलब पता है ना, बात करने की सुविधा, रिचार्ज कर लेना, ठीक है। चलो आजकल हम अपने फोन का रिचार्ज कर सकते हैं अपना क्रेडिट कार्ड यूज करके, डेबिट कार्ड यूज करके। डेबिट कार्ड मतलब एटीएम कार्ड, पता होगा आपको, ठीक है। नए नए प्रीपेड कार्ड्स भी आते हैं, जैसे एयरटेल हो गया, जियो हो गया, वो अपने प्रीपेड कार्ड्स भी भेजती है जिसको हम रिचार्ज कूपन कहते हैं, ठीक है। तो आप रिचार्ज करने के लिए रिचार्ज कूपन का भी यूज कर सकते हो। लेकिन अगर आपको ये प्रीपेड प्लान अच्छा नहीं लगता है, if prepaid card is not that appealing to you, you can opt for monthly plan. अगर आपको ये प्रीपेड प्लान अच्छा नहीं लगता है तो आप हर मोबाइल कंपनियां अपना महीने का भी प्लान देती हैं, आप उस महीने के प्लान का भी रिचार्ज करा सकते हो। तो इस पूरे पैराग्राफ में ना यार हमें मोबाइल के बारे में बताया गया है, मोबाइल के यूजेस के बारे में बताया गया है और मोबाइल के कुछ डिसएडवांटेजेस के बारे में भी बताया गया है। चलो क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है कि स्मार्टफोन की वजह से जो कम्युनिकेशन है वो क्या हो चुकी है, इफेक्टिव हो चुकी है? हाँ, इफेक्टिव तो हो चुकी है। इंस्टेंट, जल्दी हो चुकी है, बिल्कुल, क्योंकि ये देखो पहली लाइन में कहा गया है, सेकंड पैराग्राफ की पहली लाइन में देखो क्या कहा गया है कि स्मार्टफोन की वजह से कम्युनिकेशन इफेक्टिव और इंस्टेंट हो गई है। तो ये दोनों तो बिल्कुल होगा ही होगा। स्मार्टफोन की वजह से आज कम्युनिकेशन इफेक्टिव भी हो गई है, इंस्टेंट भी हो गई है। जब इफेक्टिव और इंस्टेंट हो गया है तो सस्ता भी है, ठीक है। तो ऑल ऑफ दीज हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा, डी हमारा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। चलो दूसरा देख लेते हैं कि internet does not help young ones. Internet छोटे बच्चों को या ऐसे लोग जो थोड़ा इमैच्योर हैं उनको क्या करने में मदद नहीं करती है। क्या इंटरनेट से बच्चे नए नए वर्ड नहीं सीख सकते हैं? सीख सकते हैं भैया, तो ये तो कर सकते हैं। Complete their assignment in time, ये भी बच्चे कर सकते हैं। Broaden their mind by doing research, ये भी बच्चे कर सकते हैं। लेकिन बच्चे ये नहीं कर सकते कि इंटरनेट पे क्या सही है और क्या गलत है, इसमें वो फर्क नहीं समझ सकते हैं। तो क्या पूछा है, इंटरनेट की मदद से हम क्या नहीं कर सकते हैं, तो ये डी वाला हम नहीं कर सकते हैं, differentiate between good and bad things. ठीक है, बच्चों को आज इंटरनेट पर पता नहीं है कि उन्हें क्या देखना है और क्या नहीं देखना है। चलो थर्ड क्वेश्चन देख लेते हैं। देख रहे हो कितनी कॉमन सेंस का यूज हम बस कर रहे हैं और कॉमन सेंस से ही चीजें हो जा रही हैं। देखो देखो which of the following is the use of a smartphone. इन चारों में से आप स्मार्टफोन की मदद से क्या-क्या कर सकते हो? क्या आप स्मार्टफोन की मदद से नए टॉपिक्स पढ़ सकते हो? बिल्कुल पढ़ सकते हो। क्या आप किसी की जिंदगी बचा सकते हो? बिल्कुल बचा सकते हो। अगर आपने समय पर पुलिस या क्राइम ब्रांच को बता दिया कि भैया यहां यहां क्राइम होने वाला है, तो आप आसानी से बचा सकते हो उनकी जिंदगी। तो ये दोनों तो हो जाएगा। क्या मोबाइल फोन का यूज करके हम इलीगल एक्टिविटीज में ज्वाइन हो सकते हैं? तो ये यूज नहीं है, ये मोबाइल फोन का मिसयूज है। तो थर्ड वाला ऑप्शन छोड़ के पहला दूसरा तो बिल्कुल होएगा। देख लेते हैं चौथा होगा कि नहीं होगा। लोडिंग टेक्स्ट और सम एयर टाइम क्रेडिट, ये भी होगा क्योंकि देखो आखिरी पैसेज में ऑलरेडी दिया गया है कि हम मोबाइल फोन का यूज करके टेक्स्ट लोड कर सकते हैं और एयर टाइम क्रेडिट पा सकते हैं। मतलब पहला भी होगा, दूसरा भी होगा और चौथा भी होगा। देख लो फर्स्ट, सेकंड और फोर्थ बी वाले ऑप्शन में है, तो बी वाला ऑप्शन हमारा इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। चलो फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। आपसे पूछा है कि गाइड वर्ड का आपको समानार्थी बताना है, सिनोनिम ऑफ गाइड। गाइड का मतलब क्या होता है? किसी की देखभाल करना, किसी को बताना क्या सही है क्या गलत है। चलो क्या होना चाहिए गाइड का सिनोनिम? मिसयूज नहीं, ये तो एंटोनिम है ना। अवेयर, गाइड का मतलब होता है किसी को रास्ता दिखाना और अवेयर का मतलब होता है किसी को जागरूक करना। इन दोनों में अलग-अलग अंतर है, तो अवेयर भी नहीं होगा। किसी को मेंटर करना, ये करेक्ट ऑप्शन है। क्यों है? क्योंकि भैया गाइड करना मतलब किसी को रास्ता दिखाना, किसी को मेंटर करना। कई कोचिंग वाले कहते हैं ना कि हमारे यहाँ पर्सनल मेंटरशिप मिलती है, मतलब आपको पर्सनली वो गाइड करेंगे। तो गाइड का सिनोनिम क्या हो जाएगा? मेंटर हो जाएगा। समझ गए? आगे देख लेते हैं पांचवा क्वेश्चन क्या कहता है। पांचवा क्वेश्चन कहता है कि जब ऑथर ने कहा कि टूर ऑफ कॉस्मोस, ऑथर ने सेकंड पैसेज में कहा था कि आप एक जगह वन प्लेस पर रहकर पूरे कॉस्मोस का टूर कर सकते हो। कॉस्मोस का मतलब पता है? कॉस्मोस का मतलब होता है यूनिवर्स, ठीक है, हमारा ये पूरा ब्रह्मांड। तो देख लो यूनिवर्स किस ऑप्शन में आया है, इस ऑप्शन में आया है, इसलिए ए वाला हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। Seeing different parts of the universe, मतलब हम ब्रह्मांड के हर जगह को किसी एक जगह पर बैठकर इंटरनेट से देख सकते हैं। कर सकते हो ना आप, आज सोलर सिस्टम को देख पाते हो, आज आप लंदन, जापान, पेरिस सबको देख पाते हो, अपने फोन में ही देख पाते हो, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है कि मोबाइल फोन कई लोगों की जिंदगियां भी बचा लेता है। कैसे?
It help student research things, ये तो नहीं होगा, इससे जिंदगी नहीं बचेगी। It helps families connect with each other, चलो ये भी सही है, लेकिन ये जिंदगी बचाने वाली बात तो हुई नहीं। Many a times it prevent crime, बिल्कुल सही, ये कई बार ना मोबाइल फोन हमारे अगल बगल होने वाले क्राइम्स को रोक सकता है। अगर हम समय पर पुलिस को इन्फॉर्म कर दें कि भैया 10 बजे यहां पर बम फटने वाला है, तो पुलिस आ जाएगी और हमारी लाइफ को सेव कर लेगी। तो मोबाइल फोन लाइफ सेवर कैसे हुआ? क्योंकि ये क्राइम को रोकता है। समझ गए? तो थर्ड ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। चलो सेवेंथ देख लेते हैं कि which services out of these does the mobile phone not provide. इन चारों में से मोबाइल फोन कौन सी सर्विस प्रोवाइड नहीं करता? प्रीपेड प्लान, प्रीपेड प्लान मतलब पहले रिचार्ज करो फिर बात करो, तो ये तो मोबाइल फोन करता ही करता है। Pay to go, pay to go मतलब ऑनलाइन शॉपिंग, ये भी हम कर सकते हैं मोबाइल फोन की वजह से। इंस्टेंट मैसेजेस, ये भी हम भेज सकते हैं। व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, कितने सारे ऐप्स हैं जिससे हम तुरंत के तुरंत मैसेज भेज सकते हैं। एक काम हम नहीं कर सकते वो ये कि भैया मोबाइल वाले जो होते हैं वो डेली प्लान अब नहीं निकालते। ऐसा नहीं है कि आज हम रिचार्ज करें तो केवल आज ही हम यूज कर सकें मोबाइल फोन को, ऐसा नहीं है ना। तो डेली प्लान वाली सुविधा खत्म हो गई है और इस पैसेज में ना यार डेली प्लान की कहीं बात भी नहीं हुई है, कहीं जिक्र भी नहीं हुआ है। तो डेली प्लान एक ऐसी चीज है जो मोबाइल कंपनियां हमें प्रोवाइड नहीं करती हैं। Which services out of these does not mobile phone provide, तो डेली प्लान मोबाइल वाले प्रोवाइड नहीं करते हैं। आई थिंक आपको यह भी समझ में आ गया होगा। चलो हम अपने एट्थ क्वेश्चन पर चलते हैं कि इनोवेशन का मतलब क्या है। पैराग्राफ नंबर वन में इनोवेशन का मतलब क्या है? इनोवेशन का मतलब होता है इन्वेंशन, लेकिन फिर भी पैराग्राफ नंबर वन पढ़ना जरूरी है। देख लो कि यहां पर क्या लिखा है। यहां पर लिखा है कि इसमें कोई भी दो बात नहीं है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है कि हमारी दुनिया बहुत ज्यादा आगे जा चुकी है। क्यों? क्योंकि इन्वेंशन हो गई है नई नई टेक्नोलॉजीज की। तो इनोवेशन का मतलब क्या होता है? इनोवेशन का मतलब होता है इन्वेंशन। इन्वेंशन का मतलब क्या होता है? कोई चीज क्रिएट हो जाना, कोई चीज का आविष्कार होना, ठीक है। तो इनोवेशन और इन्वेंशन ये करेक्ट आंसर होगा। यहां पर भी इन्वेंशन है तो यहां पर कोई अदर ऑप्शन होना चाहिए। ये दो बार इन्वेंशन इन्वेंशन हो चुका है, लेकिन याद रखना इनोवेशन किस चीज का सिनोनिम है? इन्वेंशन का सिनोनिम है। समझ में आया? अब देखो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि mobile internet provide access to. Mobile internet हमें क्या-क्या यूज करने की सुविधा देता है? टेलीग्राम बिल्कुल यूज कर सकते हैं, ईमेल यूज कर सकते हो मोबाइल फोन से, बिल्कुल कर सकते हो। क्या हम यूनिवर्सिटी में पढ़ सकते हैं? बिल्कुल। अभी हमने पैसेज में देखा कि कई यूनिवर्सिटियां ऐसी हैं जो मोबाइल फोन के मदद से ही ऑनलाइन टीचिंग करवाती हैं, ठीक है। स्कूल हम अटेंड नहीं कर सकते मोबाइल से। भैया स्कूल, ये कोरोना आने के पहले स्कूलों में मोबाइल का कोई भी काम नहीं हुआ करता था, ठीक है। तो मोबाइल इंटरनेट हमें स्कूल अटेंड करने की सुविधा नहीं देता है, हमें स्कूल खुद ही जाकर पढ़ना होगा।
ग्रोन अप्स, जो लोग बड़े हो गए हैं, उन्हें क्या करना चाहिए? नई टेक्नोलॉजीज को, जो छोटे बच्चे हैं, जो इमेच्योर बच्चे हैं, उन्हें नई टेक्नोलॉजी के बारे में समझाना चाहिए, मेंटर करना चाहिए। मैंने आपको बताया था ना कि जो बड़े लोग हैं उनको छोटे लोगों को गाइड करना चाहिए। तो गाइड का सिनोनिम क्या होता है? मेंटर। तो हमारा सी वाला ऑप्शन बिल्कुल सही है। बड़े लोगों को रिजेक्ट नहीं करना चाहिए, बिल्कुल नहीं। ऐसा तो नहीं है ना कि हम छोटे बच्चों को बिल्कुल मोबाइल फोन ना दें, नहीं, रिजेक्ट नहीं करना चाहिए। क्या उनकी निंदा करनी चाहिए? नहीं, ये भी नहीं करना चाहिए। क्या पूरी तरीके से एक्सेप्ट कर लेना चाहिए और छोटे बच्चों को ये ध्यान नहीं देना चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं? नहीं, पूरी तरीके से एक्सेप्ट भी नहीं करना चाहिए। तो क्या करना चाहिए? उन्हें गाइड करना चाहिए, ठीक है। तो भैया हर पैसेज में से हमें 12 क्वेश्चन मिलेंगे और 10 करने होंगे, जो मैंने इस पैसेज का आपके सामने कर दिया। Okay, let's move to passage number 2। Read the passage given below. इस पैसेज में क्या करना है, हमें बस आइडिया लगाना है कि इस पैसेज में बात किसके बारे में हो रही है। व्हाइट टाइगर के बारे में बात हो रही है कि जो व्हाइट टाइगर है वो बंगाल टाइगर का ऑफ स्प्रिंग होता है, बच्चा होता है, which has the necessary gene for white colouring. ये सफेद कलर का होता है, इसकी काली पट्टियां होती हैं, सफेद कलर का पूरा इसका स्किन होता है, लेकिन इस पर ब्लैक ब्लैक स्ट्रिप्स होती हैं, और ये एनिमल नीली आंखों वाला और पिंक नोज वाला होता है। अ प्योर व्हाइट टाइगर, एक जो प्योर सफेद टाइगर होता है उस पर बिल्कुल भी काली धारियां नहीं होती हैं। और क्यों नहीं होती हैं? क्योंकि इसके अंदर डबल रेसेसिव अलील होता है। डबल रेसेसिव अलील का मतलब क्या होता है? ऐसा करेक्टरिस्टिक जो ना तो बाप में हो ना तो मां में हो, लेकिन फिर भी बच्चे में आ जाए। तो ऐसे टाइगर्स बहुत कम होते हैं। ये देखो यहां पर लिखा गया है ना कि it happens only in the Bengal tiger, और 10,000 में केवल एक ऐसा होता है जो पूरी तरीके से सफेद होता है। White tigers are rarely seen in the wild. ये जो सफेद टाइगर होते हैं वो हमें कभी-कभार ही जंगल में दिखाई देते हैं। और आज तक पिछले 100 सालों में इंडिया में केवल 12 ऐसे टाइगर्स हैं जो पूरी तरीके से सफेद हैं। टाइगर्स की जिंदगी 10 से 15 साल की होती है। ये अकेले रहना पसंद करते हैं और इनको शिकार करना रात में बहुत ज्यादा पसंद होता है। ये जब भी शिकार करते हैं तो ऐसे जानवर का शिकार करते हैं जिसको वो पकड़ लेते हैं आसानी से, और अगर एक बार वो शिकार करते हैं तो कम से कम 40 पाउंड्स ऑफ मीट एक बार में वो खा जाते हैं। एक बार खाना लेने के बाद वो कुछ दिनों तक खाने से दूर रहते हैं। तो ये हमें फर्स्ट और सेकंड पैरा में बताया गया है। चलो आगे देख लेते हैं कि आगे क्या लिखा है थर्ड पैसेज में। थर्ड पैसेज में लिखा है कि दे आर स्लो रनर्स। ये जो व्हाइट टाइगर्स होते हैं ये बहुत धीरे दौड़ते हैं, लेकिन स्विम बहुत अच्छा करते हैं। ये क्लाइंब, पेड़ों पर आसानी से चढ़ नहीं सकते, can not climb a tree easily. ये ऐसी जगह रहते हैं जो जगह 10 या 20 या 30 स्क्वायर मील में फैला हुआ हो, जहां इन्हें आसानी से शिकार मिल जाए, पानी मिल जाए और रहने की जगह मिल जाए। ठीक है, लेकिन खतरा इनके लिए क्या है? जंगलों का कटना, पेड़ों का कटना, इलीगल हंटिंग और ह्यूमन पॉपुलेशन इतने तेजी से बढ़ रही है कि ये जानवर अब इंडेंजर्ड हो गए हैं, अब ये खतरे में आ गए हैं। They are widely hunted for their body parts. आज इन जानवरों का शिकार हो रहा है क्योंकि चाइना में बनाए जाने वाले कई दवाइयां इन्हीं व्हाइट टाइगर के ऑर्गन्स से बनाई जाती हैं। ये फोर्थ देख लो, फोर्थ पैसेज में क्या कह रहा है? कह रहा है कि जेनेटिक इनब्रीडिंग एक और कारण है कि क्यों व्हाइट टाइगर्स की संख्या धीरे-धीरे घट रही है। क्या कारण है कि जेनेटिक इनब्रीडिंग मतलब क्या होता है ना, व्हाइट टाइगर्स की संख्या कम होने की वजह से ना ये अपने भाई और बहनों में ही रिप्रोडक्शन कर लेते हैं और इसी वजह से जो इनका बच्चा पैदा होता है ना, इनका हाई मोर्टेलिटी रेट होता है, मतलब बहुत जल्दी मर जाता है। ठीक है, it has resulted in high mortality rates and what and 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 severe disabilities. अगर कोई भी व्हाइट टाइगर किसी दूसरे टाइगर के साथ सेक्स करता है और उसका जो भी बच्चा पैदा होता है ना, तो वो या तो डिसेबिलिटी के साथ पैदा होगा या पैदा होते ही वो मर जाएगा। About 80% of the white tiger are born with serious birth defects related to inbreeding and they soon die off. White tiger के 80% बच्चे या तो जन्म से डिफेक्टिव होते हैं, उनमें कोई ना कोई अंग की कमी होती है, या वो जल्दी से मर जाते हैं। पांचवा पैराग्राफ क्या कहता है? कहता है कि the critical condition of these animals, इन जानवरों की इतनी दयनीय स्थिति हो गई है कि इस स्थिति की वजह से जो जानवरों को बचाने वाले लोग हैं ना, इनका ध्यान इन व्हाइट टाइगर्स की तरफ गया है। ठीक है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ जो फेडरेशन है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, जो जंगली जानवरों को बचाती है, वो व्हाइट टाइगर्स को आजकल बचाने का काम कर रही है। और भी बहुत सारे जंगली जानवर और पेड़ पौधों को बचाने के ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो भी व्हाइट टाइगर को बचाने की कोशिश कर रहे हैं गवर्नमेंट की मदद से। ठीक है, वंस दे बिकम एक्सटिंक्ट, हमें इन्हें बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्यों? क्योंकि अगर ये व्हाइट टाइगर एक बार विलुप्त हो गए तो it will not be possible to bring them back to life. ये संभव नहीं हो पाएगा कि हम दोबारा किसी व्हाइट टाइगर को देख पाए अपने पूरे जीवन काल में। ये देखो यहां पर 2006 में इंडिया में टाइगर्स की संख्या कितनी थी? लगभग 1411 थी। 2010 में 1706 हुई, 2014 में 2000 से ऊपर व्हाइट टाइगर्स हो गए और 2018 की बात है कि लगभग 2900 767 व्हाइट टाइगर्स हमारे इंडिया में पाए जाते हैं। यहां पर देख रहे हो आप, 2014 से लेकर 2018 के बीच में लगभग 740 टाइगर्स बढ़े हैं, मतलब चार साल में 740 टाइगर्स बढ़े हैं। मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि यहां पर से एक क्वेश्चन पूछा गया। देखो क्वेश्चन अब आता है, क्या कहता है क्वेश्चन? कहता है कि on the basis of your understanding, जितना तुमने पैसेज में समझा है उसके अकॉर्डिंग किसी 10 क्वेश्चन का आंसर करो। 12 क्वेश्चंस यहां पर दिए हैं, 10 हमें करने हैं। चलो पहला क्या कहता है? पहला कहता है कि the factors that have put tiger species in the category of endangered species are, मतलब ये जो टाइगर्स हैं ये आज खतरे में क्यों हैं? क्या जंगलों की कटाई हो रही है? ये भी है। क्या इलीगल हंटिंग हो रही है? ये भी है। क्या जेनेटिक इनब्रीडिंग हो रही है? ये भी है। ये देखो यहां पर लिखा गया है ना कि जेनेटिक इनब्रीडिंग की वजह से ये इंडेंजर्ड हो चुके हैं। मतलब ये तीनों कारण है कि टाइगर की संख्या कम हो रही है। मतलब ऑल ऑफ दीज हमारा करेक्ट आंसर होना चाहिए। Got it? Okay, let's move to our second question. Second question क्या कहता है? कहता है कि choose the statement which are not true about tigers. इन चारों में से कौन सी चीज टाइगर्स के बारे में सही नहीं है? क्या टाइगर्स सोशल एनिमल्स होते हैं? क्या वो आपसे प्यार से पेश आते हैं? बिल्कुल नहीं यार, टाइगर के सामने जाओगे वो खा जाएंगे, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। The tigers are slow runners, tigers बहुत धीरे दौड़ते हैं। हाँ ये बात तो है कि जो टाइगर्स होते हैं वो बहुत धीरे दौड़ते हैं। क्या टाइगर्स आसानी से पेड़ पर चढ़ सकते हैं? नहीं, हमने अभी पैसेज में पढ़ा कि टाइगर्स पेड़ पर नहीं चढ़ सकते। मतलब ए और सी ये दोनों चीजें टाइगर्स के बारे में सही नहीं है। तो ए और सी देखो किस ऑप्शन में है, बी वाले में है ना, तो बी हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। आगे चलते हैं, थर्ड वाला क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है कि टाइगर्स कितने साल तक जिंदा रहते हैं? तो 10 से 15 साल तक। हमारे पैसेज में क्लियरली दिखाया गया है। देखो मैं आपको दिखाई भी देता हूं कि टाइगर्स के लाइफ स्पैन के बारे में कहां बताया गया। ये देखो, tigers have life span of 10 to 15 years. Tiger केवल 10 से 15 साल तक ही जिंदा रहते हैं। The white tiger is an offspring of, white tiger किसका बच्चा माना जाता है? पहली लाइन में हमने पढ़ा बंगाल टाइगर का बच्चा होता है व्हाइट टाइगर। ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। हमारा क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर फिफ्थ कहता है कि जो टाइगर्स होते हैं ना, are climbers and can not climb a tree easily. अगर टाइगर्स पेड़ पर आसानी से नहीं चढ़ सकते तो वो भाई पुअर क्लाइंबर होंगे, जाहिर सी बात है। ठीक है, तो पुअर यहां पर हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखो, जो एक प्योर व्हाइट टाइगर होता है वो बिल्कुल सफेद कलर का होता है। अगर एक प्योर टाइगर है जो सफेद कलर का है तो वो जाहिर सी बात है व्हाइट टाइगर होगा ना, तभी तो सफेद कलर का है ना, तो इस वाले में हमारा व्हाइट होगा। देख रहे हो, बिल्कुल कॉमन सेंस की बातें हैं यार। कॉमन सेंस भी अगर आप लगाते हो तो पैसेज के क्वेश्चंस को आसानी से कर ले जाओगे। सेवेंथ क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है कि dash affects the tiger from remaining away for several days from food. मतलब जो टाइगर्स होते हैं वो कुछ दिनों तक खाने से दूर रहते हैं। क्यों? क्योंकि वो एक ही बार में 40 पाउंड मांस खा जाते हैं और इसकी वजह से वो खाने से कुछ दिनों तक दूर रहते हैं। ये बात भी हमारे पैसेज में बताई गई है जो मैंने आपको ऑलरेडी अभी कुछ देर पहले बताई। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 8 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 8 कह रहा है कि the number of tigers in 2018 shows an increase by almost, कितने परसेंट का इंक्रीज हुआ है 2014 से 2018 के बीच में? मैंने बताया ना लगभग 740 टाइगर्स बढ़े हैं। तो चलो देख लेते हैं, परसेंटेज निकाल लेते हैं। देखो यहां पर डायरेक्टली बताया गया है कि भैया 2014 में 2226 टाइगर्स थे। अगर हम 2226 को 740 से डिवाइड करेंगे ना तो 3 बार कटेगा, मतलब 1/3 हमारी टाइगर्स की संख्या बढ़ी है। ठीक है, समझ गए। चलो आगे चलते हैं, देख लेते हैं यहां पर हमारा और, अ, नाइन्थ क्वेश्चन क्या आता है। नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है कि 2014 से लेके 2018 के बीच में टाइगर्स की संख्या कैसी है? क्या डिसअपॉइंटिंग है, क्या निराश करने वाली है? नहीं यार, कम से कम 740 टाइगर बढ़े हैं, मतलब ये इनकरेजिंग है। ठीक है, तो सी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट होगा। डिस्गस्टिंग भी नहीं होता है, डिक्रीजिंग भी नहीं है, डिप्रेसिंग भी नहीं है, ये तीनों निगेटिव में है ना, तो ये तीनों नहीं होगा। इनकरेजिंग हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। ठीक है, चलो टेंथ वाला क्वेश्चन क्या कहता है? टेंथ कहता है कि the year 2006 shows the dash number of tigers. 2006 में सबसे कम टाइगर्स थे। ये देख लो यहां पर पैसेज में ही दिखाया गया है कि भैया 2006 में केवल 1411 टाइगर्स थे इंडिया में, फिर 2010 में उससे ज्यादा, 2014 में उससे ज्यादा और 2018 में सबसे ज्यादा टाइगर्स हैं। ठीक है, तो 2006 में क्या है, लोएस्ट है, तो इसलिए आप क्या चूज करोगे, हाईएस्ट होगा नहीं, एवरेज होगा नहीं, नो चेंज होगा नहीं, लोएस्ट होगा। ठीक है, सबसे कम टाइगर हमारे 2006 में पाए जाते थे। तो ये रहा हमारा सेकंड पैराग्राफ। हमने बहुत ही आसानी से सेकंड पैराग्राफ को भी कर लिया है। Now we will move to literature portion. Literature portion हमारा 10 मार्क्स का है और मैं आपको दिखा देता हूं 10 मार्क्स में ना आपको दो फाइव फाइव मार्क्स के लिटरेचर के क्वेश्चंस पूछे गए हैं। क्वेश्चन नंबर 3 भी 5 मार्क्स का है, इसमें आपको दो क्वेश्चंस मिलेंगे और करके, या तो ये करो या तो ये नीचे वाला करो। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 4 देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में पोएट्री से दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, या तो आप ये वाला करो या तो आप ये नीचे वाला करो। ठीक है, चलो अब देखो आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 हम करना स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 3 का पहला वाला ही कर लेते हैं, ए वाला। देखो ये जो पूरा चैप्टर है चुबुकाओ वाला चैप्टर है। चुबुकाओ वाला कौन सा चैप्टर है? The proposal. The proposal आपने ड्रामा तो पढ़ा ही होगा ना, बिल्कुल पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, चैप्टर पढ़ने की तो जरूरत भी नहीं है। जेन्युइनली बता रहा हूं कि तुम्हें पढ़ाने से पहले मैंने इस चैप्टर को बिल्कुल देखा तक नहीं है। ठीक है, चलो तो इस स्टोरी के बारे में थोड़ा सा तुम्हें बता देता हूं कि जो इस स्टोरी में तीन लोग हैं, एक है नटालिया, नटालिया।
और एक है नटालिया के पापा जिनका नाम है चुबुकाओ, चु चबुकाओ नाम है, चबुकाओ, ठीक है। और एक है इवान लोमाओ, इवान लोमाओ। इन्हीं तीनों के बीच में ये पूरा चैप्टर है। देखो ये दोनों ना, ये दोनों पार्टी, एक बंदा ये है, एक इसकी बेटी है और एक ये अकेली है। इन दोनों के बीच में जमीन को लेकर झगड़ा चल रहा है। कौन सी जमीन को, ध्यान रखना, क्वेश्चन पूछा गया है ऑक्सेन मीडोस। जमीन का क्या नाम था? ऑक्सेन मीडोस, मतलब बैल गाय इन सबको चरने के लिए एक खाली जमीन थी। इन्हीं जमीन को लेकर इन दोनों के बीच में झगड़ा चल रहा है। लोमाओ कह रही है नहीं मेरा है, नताल्या कह रही है नहीं मेरा जमीन है। तभी चुबुकाओ नताल्या के फादर आते हैं। नताल्या कहती है कि फादर फादर इस लोमाओ को तो बताओ ये जमीन हमारी है। तो चुबुकाओ कहते हैं हाँ बिल्कुल लोमाओ ये जमीन हमारी है। तो लोमाओ यहां से कहती है कि प्लीज स्टीफन, स्टीफन किसे कहेंगे, चुबुकाओ ही स्टीफन है, ठीक है। तो कहेंगे कि ये लोमाओ कहती है कि स्टीफन, स्टीफन ये जमीन तुम्हारी कैसे हो गई? Do a reasonable man, थोड़ा सा दिमाग लगाओ, मेरी आंटी के दादी ने ये जमीन एक ऐसे ही टेम्प्रोरी और फ्री यूज करने के लिए तुम्हारे दादाजी के पीजेंट्स को दे दी थी। अब ये पीजेंट्स 40 साल से इस जमीन का यूज कर रहे हैं और अब ये वापस नहीं करना चाहते हैं, ठीक है। तो चुबुकाओ कहता है कि ओ my darling precious, थोड़ा मुझे भी सुनो, थोड़ा मेरी भी बात सुन लो, शायद तुम भूल गई हो कि ये पीजेंट्स ना तुम्हारे दादी को इसलिए पे नहीं किए क्योंकि ये जो मीडो था ना ये डिस्प्यूट में था, ये झगड़े में चल रहा था, ठीक है। झगड़े से हमने इस जमीन को छुड़ाया है, इसलिए ये जमीन हमारा है। अब आपको समझ में आ गया ये पूरा पैसेज। चलो क्वेश्चन को करना स्टार्ट करते हैं कि ये ऊपर वाली लाइन को किसने बोला है। तो मैंने बताया ना लोमाओ ने बोला है। किसने बोला है? लोमाओ। तो इवान लोमाओ हमारा करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलो इसी का दूसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। दूसरा क्वेश्चन कहता है कि the meadows were given by my aunt's grandmother. ये तो डायरेक्ट है, ये देखो the meadows were given by my grands, uh, aunt's grandmother for the temporary and free use, for the temporary and free use of your grandfathers, of your grandfathers dash. तो यहाँ पीजेंट्स भरा जाना चाहिए। देखो पीजेंट्स ऑप्शन है क्या? बिल्कुल पीजेंट्स ऑप्शन है यार, तो बी वाला हमारा पीजेंट्स हो जाएगा। देख रहे हो कितने आसानी से कर ले रहे हो, चैप्टर नहीं पढ़ा फिर भी कितने आसानी से कर ले रहे हो। चलो क्वेश्चन नंबर 3 कहता है कि for how many years had peasants use the land. कितने सालों से ये पीजेंट्स जमीन का यूज कर रहे थे? ये देखो use the land for 40 years. यहीं पर सब कुछ दिया गया है, चैप्टर पढ़ने की क्या जरूरत है।
40 इयर्स। देखो 40 है क्या? बिल्कुल है, हमारा पहला ही ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। ठीक है, समझ गए। अब देखो चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि परमानेंट वर्ड का तुम्हें एंटोनिम ढूंढना है। परमानेंट का अपोजिट क्या होता है? जाहिर सी बात है भाई टेम्पोररी। परमानेंट मतलब अस्थाई होता है, टेम्पोररी मतलब अस्थाई होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 5 कह रहा है कि इस पूरे, अ, पैसेज में कौन से जमीन के बारे में बात हो रही है, which land. तो आपको पता है ऑक्सेन मीडोज के। ऑक्सेन मीडोज के बारे में मैंने अभी बताया ना कि जो, अ, गाय बैलों को घास चरने वाली जमीन होती है उसको हम ऑक्सेन मीडोज कहते हैं। ठीक है, तो ऑक्सेन मीडोज के बारे में इस पूरे पैसेज में बात हो रही है। तो देख लिया कितना आसान पैसेज था। अब इसके बाद लेंचो वाला है, आप ये वाला करना चाहो तो ये कर लो, ये लेंचो वाला करना चाहो तो लेंचो वाला कर लो। मैंने लेंचो वाला नहीं किया है क्योंकि ये काफी आसान है, तुम कर लोगे। ठीक है, तो दो में से एक ही करना था, मैंने एक कर दिया। अब चलो चौथे क्वेश्चन का पहला कर लेते हैं। चौथे क्वेश्चन का पहला, पहला क्यों करेंगे, मैंने पहला कर दिया ना, तो अब दूसरा करेंगे इसका। चलो इन दोनों में से केवल एक ही करना है, पहला या दूसरा। तो चलो आज हम दूसरा करते हैं। ये वाला चैप्टर कौन से वाले चैप्टर से, डस्ट ऑफ स्नो वाले से है ना। डस्ट ऑफ स्नो एक पोयम है, हमारी दूसरी ही पोयम है डस्ट ऑफ स्नो, इसी पोयम से ये पूरा चैप्टर है। The way a crow shook down on me, author कहता है जिस तरीके से कौवे ने मेरे ऊपर बर्फ की कुछ धूरी गिराई हेमलॉक पेड़ से, इस बर्फ के गिरने से मेरा हृदय चेंज हो गया, मेरा मूड चेंज हो गया और मेरे दिन का कुछ हिस्सा बच गया क्योंकि मैं पूरा दिन वेस्ट करने वाला था और इसलिए मेरा कुछ दिन बच गया। अब देखो क्वेश्चन पूछ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है कि भैया where was the crow sitting, crow कहां पर बैठा हुआ था? सीधा लिखा गया है हेमलॉक के पेड़ पर, तो हेमलॉक के पेड़ पर लगा दो, पैसेज में ही सब कुछ मिल जाएगा, कहीं जाने की जरूरत नहीं है। चलो देखो दूसरा कह रहा है कि what did it shake on the poet, poet के ऊपर क्या गिरा? देखो लिखा गया है shook down on me the dust of snow, बर्फ की कुछ धूरी गिरी है। ये देखो डस्ट ऑफ स्नो, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तुमने इस पोएम को पढ़ा भी नहीं है तब भी कितने आसानी से कर ले जा रहे हो, देख रहे हो मजा है यार ये तो बिल्कुल। Give a rhyming word of crow, crow का राइमिंग वर्ड देख लो कौन मिलता जुलता लग रहा है। क्रो हर्ट अलग अलग है, क्रो मूड अलग अलग है, क्रो र्यूड अलग अलग है, क्रो स्नो ये मिलता जुलता लग रहा है, crow snow, crow snow, crow snow. तो हमारा इसका वाला राइमिंग वर्ड क्या हो जाएगा, क्रो का स्नो हो जाएगा। ठीक है, चलो चौथा वाला क्वेश्चन कर लेते हैं। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि भैया what was the poet's state of mind at that time, शुरुआत में पोएट का मूड कैसा था? मूड उसका चेंज हुआ, मतलब उसका मूड पहले बेकार था, ठीक है, मूड उसका कुछ खराब था। तो ये देखो पोएट का मूड कैसा था, not very good mood, best mood, depressive mood, depressive था वो, परेशान था किसी बात से। नॉट वेरी गुड इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि बिल्कुल अच्छा मूड नहीं था, ठीक है, थोड़ा बहुत नहीं, बिल्कुल अच्छा मूड नहीं था, पूरी तरीके से डिप्रेसिव मूड था। गॉट इट। अब आपको क्या करना है, rhyming scheme. Oh my god, rhyming scheme निकालना जानते हो कि नहीं निकालना जानते हो? चलो मैं तुम्हें बता देता हूं बहुत ही आसान शब्दों में। राइमिंग स्कीम के लिए क्या करना है, आपको राइमिंग वर्ड्स ढूंढने हैं। जैसे क्रो, स्नो, मी, ट्री, दोनों राइमिंग है ना, तो क्रो को मान लो तुमने नाम दे दिया ए और मी को तुमने नाम दे दिया बी, तो देखो क्रो से कौन सा मिल रहा है, स्नो मिल रहा है, तो इसको भी नाम दे दो ए, ठीक है। मी से कौन सा मिल रहा है, ट्री मिल रहा है, तो इसको भी नाम दे दो बी। कहीं मिल रहा है क्या, कहीं मिल रहा है क्या, ए बी ए बी, देखो A B A B A B A B A B A B A B A B A B A B किसमें मिल रहा है, केवल बी वाले में मिल रहा है, ठीक है। तो बी वाला हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा क्योंकि ए बी ए बी केवल इसी वाले में है। ए बी ए बी देखो और कहीं है क्या, नहीं है ना, तो हमारा बी वाला बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन होगा। Now we will move to grammar portion. Grammar हमारा टेन मार्क्स का आता है और ये टेन मार्क्स हर एक क्वेश्चन को हम ट्रिक से समझेंगे क्योंकि ग्रामर में ही तो ट्रिक्स का असली मजा है। रूल, बाबा रे बाबा, रूल याद करना ना पड़े इसलिए हम ट्रिक्स से समझते हैं इन क्वेश्चंस को। चलो आगे देख लेते हैं यार कि क्या है क्वेश्चन नंबर पांचवा क्या कहता है हमारा। कह रहा है कि चूज द करेक्ट ऑप्शन. यहां पर कुछ ऑप्शन दिए हैं, ऑप्शन चूज करके यहां पर आपको फिलअप करना है। चलो एक एक करके पढ़ लेते हैं कि सम ईयर्स अगो, कुछ साल पहले की बात है कि dash was a popular children's programme. अच्छा अब देखो एक एक करके यहां पर फिट करके देखो। देखो यार जब कभी भी Gap Filling का क्वेश्चन आए ना, रूल पता हो ना हो, ट्रिक पता हो ना हो, लेकिन एक एक करके फिट करके देखो, देखो कौन सा अच्छा लग रहा है। जैसे देखो अगर हमने यहां पर देयर फिट किया तो there was a popular children's programme सही लग रहा है कुछ हद तक। बाकियों को भी देख लेते हैं। इट का यूज हम क्यों नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि इट का यूज वही होता है जिसके पहले नाउन आता है, और दैट और दिस भी वही यूज होता है जिसके पहले कोई नाउन आया हो, और यहां पर तो नाउन आया नहीं है, तो जब नाउन नहीं आया तो भैया हमारा देयर बिल्कुल सही फिल होगा। यहां पर कोई भी कहानी हम स्टार्ट करते हैं तो ज्यादातर देयर से ही तो स्टार्ट करते हैं ना। There was a old man in that village, ठीक है, तो देयर का जो यूज होता है वो कहानी के स्टार्टिंग में होता है। यहां पर हमने देखो देयर का यूज कर दिया। अब देखो आगे बढ़ते हैं कि there was a popular children's programme, मतलब कि एक बच्चों का बहुत ही फेमस प्रोग्राम हुआ करता था जिसमें चिंपैंजी स्टारिंग रोल में था, मतलब हीरो का काम करता था। अब इसकी वजह से, दिस लेड, इसकी वजह से बहुत सारी डिमांड बढ़ गई एनिमल्स की। इसकी वजह से, इसकी, इसकी का मतलब क्या होता है, इसकी का मतलब होता है यह।
यही कारण है कि डिमांड बढ़ गई ऐसे जानवरों की। और यह के लिए आप क्या यूज करते हो? आपको तो पता ही होगा कि हम यह के लिए दिस का यूज करते हैं, फिर भी ऑप्शन में देख लो दिस है कि नहीं है। अरे बिल्कुल है मेरी जान, बिल्कुल है। तो आप डी लगाओगे कि नहीं लगाओगे? हिंदी का मतलब निकाल लो, देखो क्या मतलब निकल रहा है, मतलब निकल रहा है कि नहीं कि यही कारण है कि इन जानवरों की डिमांड बढ़ गई, यही के लिए हम दिस का यूज करते हैं। ठीक है, तो this led to a lot of demand for such animals resulted in enormous smuggling, जिसकी वजह से जानवरों की स्मगलिंग होने लगी आइलैंड से लेकर पैसिफिक देशों तक, जिसकी वजह से, इसकी के लिए हमने दिस लगाया और जिसकी के लिए हम क्या लगाते हैं, विच लगाते हैं यार, विच का यूज करते हैं ना। देखो विच का यूज हुआ है कि नहीं, थर्ड ऑप्शन में विच है कि नहीं है, अरे बिल्कुल है यार, तो विच का ही यूज हम यहां पर करेंगे, जिसकी वजह से, जिसकी के लिए हम क्या यूज करते हैं, विच का यूज करते हैं, इसकी के लिए हम क्या यूज करते हैं, दिस का यूज करते हैं, दिस, विच और यहां पर देयर। कितने आसानी से हमने कर लिया, बस मतलब निकालना सीख जाओ, रूल ट्रिक्स गया तेल लेने, कोई मतलब नहीं है इन सारी चीजों से, ठीक है। ओहो, फेवरेट वाला हमारा direct and indirect speech, correct option choose करना है और फिल इन द ब्लैंक्स करना है आपको। ये कन्वर्सेशन आपके सामने दिया गया है। चलो पहले कन्वर्सेशन को पढ़ लेते हैं, फिर तो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में चेंज करेंगे ना। जिनको नहीं पता है मैं आपको बता दूं कि इस बार क्लास टेंथ के क्वेश्चन पेपर में आपको इस तरीके का भी क्वेश्चन देखने को मिलेगा। दो लोगों की बातचीत को आपको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है, ठीक है। चलो देख लो दो लोग क्या बातचीत कर रहे हैं। पहले कस्टमर टेलर किसी दर्जी से कहता है कि ये जो तुमने टोपी बनाई है ये मुझे फिट नहीं हो रही है। टेलर कहता है कि इसे अपनी उंगलियों में पहन लो, तुम्हें फिट हो जाएंगी। कस्टमर कहता है मैं इसे उंगलियों में नहीं अपने सर पर पहनना चाहता हूं। टेलर कहता है कि तुमने मुझे ये तो बताया नहीं कि तुम्हें सर में पहनना है, तुमने कहा था कि जितनी टोपी बना सकते हो इस मटेरियल का, इस कपड़े का, उतनी बना दो, तो मैंने छोटी-छोटी बहुत सारी टोपियां बना दी। तो ये था कन्वर्सेशन। अब इस कन्वर्सेशन को हमें इनडायरेक्ट में चेंज करना है। अब देखो मैं आपको बता दूं यार, इनडायरेक्ट के एक दो बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स हैं। सबसे पहला ये है कि इनडायरेक्ट में ना प्रेजेंट का जो सेंटेंस होता है वो पास्ट में चेंज हो जाता है, ये हमेशा याद रखना। प्रेजेंट का कोई भी सेंटेंस हो, जैसे ये देखो डोंट है ना, ये डिडंट में चेंज हो जाएगा। डोंट किस में चेंज हो जाएगा, डिडंट में। देखो विल चेंज हो जाएगा वुड में, ठीक है, मतलब प्रेजेंट तुरंत पास्ट में चेंज हो जाता है। अच्छा अब हम करेंगे क्वेश्चंस को। द कस्टमर कंप्लेन्ड, कस्टमर ने कंप्लेन किया, क्या कंप्लेन किया, दैट, दैट लगना चाहिए, तो दैट से तो केवल यही दो वाले हैं ना, केवल यही बी और सी। आपको पता है ना डायरेक्ट से इनडायरेक्ट चेंज करने में दैट का यूज होता है, होता है कि नहीं होता? तो यहां पर केवल ये दो ऑप्शंस में दैट का यूज हुआ है, मतलब इन्हीं दोनों में से कोई सही है।
अरे नॉर्मल सी बात है यार कि जब डोंट डिड में चेंज हो जाएगा, देखो लो डिड किसमें है, डिड तो इसमें है, इसमें तो डोंट है, तो ये वाला तो होगा नहीं, बी वाला हमारा बिल्कुल करेक्ट ऑप्शन है। हुआ कि नहीं करेक्ट ऑप्शन? बिल्कुल। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, आपको हमेशा ध्यान रखना है कि क्या जो इसमें प्रेजेंट यूज हुआ है वो पास्ट में चेंज हुआ है या नहीं हुआ है। देख लो दैट वेट का यूज हुआ है या नहीं हुआ है। बस थोड़े बहुत जो छोटे मोटे रूल्स होते हैं इसके डायरेक्ट टू इनडायरेक्ट चेंज करने के, बस तुम्हें उतना ही ध्यान रखना है, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लो, जब कस्टमर ने कंप्लेन किया उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद दर्जी ने क्या कहा, told him, the tailor told him, the दर्जी ने क्या कहा, दर्जी ने कहा कि दैट, यार देखो कभी भी जब टोल्ड का यूज हो जाए ना तो उसके बाद हम दैट नहीं लगाते हैं, ज्यादातर केसेस में हम टोल्ड के बाद टू का यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? टू का यूज करते हैं। अब आपको पता है कि टू के बाद देखो यहां पर दो टू है ना, दो ऑप्शंस में टू है, तो इन दोनों ऑप्शंस में से देखो हमेशा याद रखना जब कभी भी हमें डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में बदलना है ना, तो टोल्ड के बाद अगर टू वाला ऑप्शन दिया है तो टू ही हमारा होगा। जैसे यहां पर टू दिया है ना, तो ये दोनों टू है। अब इन दोनों में से कौन सा यूज करेंगे हम? आपको पता है यार कि टू के साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, जिसको हम इन्फिनिटिव का नाम देते हैं। क्या नाम देते हैं? इन्फिनिटिव का नाम देते हैं। टू के बाद कभी भी वर्ब की सेकेंड फॉर्म नहीं आती, तो ये सेंटेंस ही गलत है। ये गलत है तो यूज कैसे होगा? टू के बाद कभी भी वर्ब की सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म नहीं आती, केवल वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। तो सी वाला हमारा इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सेकंड का क्या होगा? सी वाला करेक्ट होगा। ए वाले का क्या होगा? ये वाला, दैट, दैट के साथ डिड वाला, ठीक है। तो बी हमारा करेक्ट होगा। छोटी छोटी चीजों का ध्यान रख के आप आसानी से इन क्वेश्चंस को कर सकते हो, ठीक है। अब चलो तीसरा पढ़ लेते हैं। टेलर ने क्या क्या कहा था? टेलर ने कहा था अपनी उंगलियों में पहन लो और वहां पर ये फिट हो जाएंगे। तो टेलर ने कहा कि to wear them on tip of finger. उसके बाद क्या है कि ही फर्दर एडेड, उसके बाद टेलर ने क्या कहा? कहा कि दे विल, विल लगा है तो जाहिर सी बात है ये पास्ट में चेंज हो जाएगा और विल का पास्ट होता है वुड। देख लो कौन से ऑप्शन में वुड का यूज हुआ है, देख लो पहले वुड का किसमें किसमें यूज हुआ है। ओ बाबा रे बाबा, तीनों में ही वुड का यूज हुआ है। अच्छा चलो ठीक है, अब जब वुड का यूज हुआ है तो यू, यू आपको पता है सेकंड पर्सन हमारा ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, मतलब सुनने वाले के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। सुनने वाला इसमें कौन है? कस्टमर। टेलर बोल रहा है इस लाइन को और कस्टमर सुन रहा है। कस्टमर क्या है? कस्टमर के लिए हम क्या यूज कर सकते हैं? हिम का यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं? अब देख लो हिम किसमें यूज हुआ है, वुड के साथ, वही हमारा करेक्ट ऑप्शन होगा। देख लो They would fit him. C वाला बिल्कुल सही हुआ कि नहीं हुआ? बिल्कुल सही हुआ यार, क्योंकि इसमें विल का पास्ट वुड हो गया है और यू का यू ही है इसमें, तो ये तो बिल्कुल नहीं होगा। आपको पता है यू हमारा एक सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है और सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग एक रूल जानते हो कि नहीं आप, सन वन टू थ्री, ये रूल इस वाले डायरेक्ट इनडायरेक्ट में बहुत काम आता है। मतलब सेकंड पर्सन ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है, सुनने वाले के अकॉर्डिंग चेंज होता है। सुनने वाला कस्टमर है और कस्टमर के लिए हम हिम का यूज कर सकते हैं, तो हमारा इसका सी वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा। देख लिया कितनी आसानी से हमने इन क्वेश्चंस को कर लिया। Okay, now we will move to question number 7। This question number 7 will be the last part of grammar portion. इसके बाद हमारा Part-B स्टार्ट हो जाता है और Part-B में राइटिंग सेक्शन है जो आप जानते हो, जो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Okay, let's start question number 7। इसमें आपको केवल 4 क्वेश्चन करने हैं, दिए गए आपके 6 क्वेश्चंस हैं, करने केवल 4 हैं। इस बात का जरूर ध्यान रखना क्योंकि अगर आप 6 के 6 अटेम्प्ट करते हो और उनमें से एक भी गलत होता है तो नंबर डिडक्ट हो जाएंगे। ठीक है, चलो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या कहता है? फर्स्ट क्वेश्चन कहता है कि भैया आदित्य, अच्छा ठीक है Aditya dash mother got an award for the best teacher is my nephew. क्या कहना चाह रहा है? कह रहा है कि Aditya is my nephew, Aditya मेरा नेफ्यू है, mother got an award for the best teacher, मतलब आदित्य जिसकी मां ने बेस्ट टीचर का अवार्ड पाया वो मेरी नेफ्यू है। अब देखो यहां पर आदित्य और इसकी मां के बीच में रिलेशन बताने वाला वर्ड चाहिए हमें, और याद रखना रिलेशन वही बताता है जो रिलेटिव प्रोनाउन होता है। इन चारों में से रिलेटिव प्रोनाउन केवल हुज है। हुज का यूज हमेशा रिलेशन बताने के लिए यूज होता है। जैसे क्लास में कोई बच्चा कोई पेन पाता है तो वो तुरंत खड़े होकर पूछता है ना कि हुज पेन इज दिस, ये पेन किसकी है, इस पेन के साथ किसका रिलेशन है। तो जिसकी पेन होती है वो बोलता है भैया मेरी पेन है, मेरी पेन है। ठीक है, तो हुज का यूज रिलेशन बताने के लिए होता है, किसी दो चीजों में रिश्ता क्या है। जैसे आदित्य और मदर, इन दोनों के बीच में रिलेशन है कि ये दोनों बेटे और मां है। तो आदित्य हुज मदर, जिसकी मां बेस्ट टीचर की अवार्ड पाई थी, वो मेरा नेफ्यू है। ठीक है, अब चलो क्वेश्चन नंबर 2 क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर 2 कहता है कि what do you like the, the ध्यान रखना कि भैया फिल इन द ब्लैंक्स के हर एक वर्ड, ब्लैंक के पहले वाला वर्ड और ब्लैंक के बाद वाला वर्ड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। जैसे देखो यहां पर द का यूज हो गया है और आपको पता है गुड, बैड, बेस्ट, बेटर, ये सब क्या है? ये सब किसी इंसान की क्वालिटी है और क्वालिटी जो बताता है उसको हम एडजेक्टिव कहते हैं। पता तो होगा ही ना यार कि एडजेक्टिव क्या है। एडजेक्टिव हमेशा नाउन की क्वालिटी बताता है। तो ये जब एडजेक्टिव है तो आपको याद होना चाहिए कि द के बाद हमारे पास केवल एक ही एडजेक्टिव का यूज होना चाहिए, वो है सुपरलेटिव डिग्री। द के बाद हमेशा सुपरलेटिव एडजेक्टिव का यूज होता है। आपको पता है ना कि एडजेक्टिव तीन तरीके के होते हैं, एक होता है पॉजिटिव, एक होता है कंपैरेटिव पॉजिटिव, एक होता है कंपैरेटिव और तीसरा वाला होता है सुपरलेटिव डिग्री। तो यार सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम हमेशा द का यूज करते हैं। जैसे एक क्वेट है, honesty, honesty is the best policy, बोलते हो ना तुम, ऑनेस्टी इज द बेस्ट। तो द बेस्ट, बेस्ट क्या है? सुपरलेटिव है, मतलब द आया है तो कोई ना कोई सुपरलेटिव डिग्री ही यूज होगी। सुपरलेटिव गुड नहीं, गुड तो पॉजिटिव डिग्री है, बैड भी पॉजिटिव है, बेटर कंपैरेटिव डिग्री है, बेस्ट हमारा सुपरलेटिव डिग्री है, जिसके लास्ट में ई एस टी या केवल एस टी आ जाए वो हमारा सुपरलेटिव डिग्री होता है। जैसे the highest, the tallest, the strongest, तो द का यूज हो गया कहीं पर तो उसके बाद हमेशा सुपरलेटिव डिग्री का यूज होना चाहिए। Okay, let's move to question number third. Question number third क्या कहता है? कह रहा है कि भैया द डॉग, द डॉग मतलब क्या है ये? द डॉग एक सिंगुलर वर्ब है, पता है आपको, सिंगुलर सब्जेक्ट है, ठीक है, कुत्ता अकेला ही तो है ना, द डॉग, डॉग्स की बात नहीं हो रही, डॉग की बात हो रही है। अब जब सिंगुलर है ये तो यहां पर आपको वर्ब फिलअप करना है और वर्ब सिंगुलर ही फिलअप होगी। आपको पता है सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम सिंगुलर वर्ब का फिलअप करते हैं। तो बार्क ये तो प्लूरल है, ये तो होगा नहीं। बार्कड ये पास्ट टेंस में है, ये सेंटेंस हमारा प्रेजेंट टेंस में है, तो ये भी यूज नहीं होगा। बार्क्स, बार्क्स और बार्क्स ये सिंगुलर वर्ब है हमारा, तो यहां पर हम क्या यूज करेंगे? द डॉग बार्क्स, कुत्ता भौंकता है जब वो गुस्सा होता है। इज बार्किंग का यूज इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि इज इसमें ऑलरेडी यूज हो चुका है, ठीक है, कितना आसान था। थर्ड वाले का क्या हो जाएगा? बार्क्स हो जाएगा। जिसमें वर्ब पूछे समझ जाओ सिंगुलर प्लूरल का कुछ लोचा होगा। जैसे हमने यहां पर पहले ही बता दिया कि ये सिंगुलर है तो तुम केवल सिंगुलर वर्ब ढूंढ रहे हो कि हाँ ये बार्क्स हमारा सिंगुलर है तो सिंगुलर ही भरा जाएगा। अब आगे देखो, मुंबई इज, फिर से वही सुपरलेटिव, कंपैरेटिव और पॉजिटिव डिग्री वाला लोचा आ गया, लेकिन इस बार द का यूज नहीं हुआ है। देखो द का यूज हुआ है क्या? नहीं ना, मतलब सुपरलेटिव तो बिल्कुल यूज नहीं होगा। अब बचा रिच, रिचर और very rich. Very rich, rich, richer, क्या यूज होना चाहिए? देखो Mumbai is dash than most other cities in India. अब देखो देन का यूज जहां पर भी होता है ना, समझ जाओ कॉम्परेटिव डिग्री का यूज होना चाहिए। देन कंपैरिजन के लिए यूज होता है, जैसे he is better than her, मतलब वह उससे अच्छा है, तो यहां पर कंपैरिजन हो रही ना। बिल्कुल ऐसे ही मुंबई का कंपैरिजन भारत के बाकी सारे शहरों से हो रही है, बाकी ज्यादातर सिटीज से हो रही है। देन का यूज हो जाए मतलब कंपैरेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री का यूज करना है। कंपैरेटिव कौन सा है? Richer, rich, richer, richest. Rich positive, richer comparative और रिचेस्ट हमारा सुपरलेटिव। तो यहां पर हम क्या भरेंगे? रिचर का यूज करेंगे। Mumbai is richer than most other cities in India. ये हो गया हमारे चार क्वेश्चंस जो हमें एनी फोर करने थे, ये हमने एनी फोर क्वेश्चंस कर लिए। अब बाकी ये जो फिफ्थ और सिक्स्थ क्वेश्चन है इसका तुरंत तुम स्क्रीनशॉट लो और इसका आंसर मुझे जरूर कमेंट सेक्शन में बताना। Part-B के साथ मिलते हैं हम अगली वीडियो में इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पेपर के। ये क्वेश्चन पेपर कैसा लगा आपको, कैसा डिजाइन किया गया है, लेटेस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंग है या नहीं है, और आपके एग्जाम में आपके प्री बोर्ड में पूछा जाता है या नहीं, एग्जाम होने के बाद मुझे जरूर बताना। लव you all यार, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।